हमारा टॉपिक है कि कैसे हमें एक Learning System को डिज़ाइन करना है। तो Learning System को डिज़ाइन करते टाइम हमारे अलग अलग स्टेप को हम देख रहे हैं। तो हमारा पहला स्टेप आता है ChoosingtheTrainingExperience। तो जो हमारे पास Training Experience है, जो उसको चूज़ करना है कि हमें उस Learning System को क्या-क्या प्रोवाइड कराना है और कैसे वो हमारा जो सिस्टम है उसके थ्रू लर्न करेगा। तो जितना अच्छा हम Training Experience प्रोवाइड कराएंगे उतनी हमारी परफॉर्मेंस अच्छी होगी। तो इसका हम यूज करते हैं, इसको बेटर, जितना अच्छा बेटर हम बनाएंगे उतना ही हमारा क्या होगा, परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। ये जो हमारा टॉपिक है designing learning system, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक होगा हमारा, ठीक है, मतलब ये थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक में आता है क्योंकि बहुत ज़्यादा हाइपोथेसिस के ऊपर चलता है पूरी तरह, इस वजह से थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। तो हम इसको ईजी वे में समझने की कोशिश करेंगे। तो सिंपल सा हम देखते हैं, हमने कुछ भी मतलब रोबोट बनाया कोई भी, अब उस रोबोट को हम कैसे ट्रेन करा रहे हैं, क्या क्या उसको हम ये ड्राइवरलेस कार का example ले ले रहे हैं। तो जैसे हम सिंपल कार चलाना सीखते हैं, ठीक, जैसे हम सिंपल कार चलाना सीखते हैं, ठीक, तो हमें कार चलाने सिखाते टाइम क्या होता है कि हमारे ऊपर टास्क क्या है, ठीक है, किस किस टाइप से हमें कार चलानी है, ठीक है, हमें एक ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है, ट्रेनिंग ट्रेनर के द्वारा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो इसी टाइप से हम तैयार होते हैं कि हम उस कार को, हम उस सिस्टम को ईजिली चला सकते हैं। जैसे हमने कार का example लिया, ठीक है, तो उस कंडीशन में मतलब वो हमारे सामने सिचुएशन रख दी, उस सिचुएशन के टाइम पे हम कैसे उसमें परफॉर्म, बेटर परफॉर्म करेंगे, तो उसको हमें देखना है। तो यहाँ पर हमारा आता है to choose the type of training experience, मतलब किस टाइप का हमें Training Experience प्रोवाइड किया जाएगा ताकि क्या हो, परफॉर्मेंस सिस्टम उस चीज़ को क्या रहे, या तो उसको सक्सेस या फेलियर उसके ऊपर डिसाइड होता है। तो परफॉर्मेंस सिस्टम उस चीज़ को डिसाइड करता है ताकि Training Experience हमें बेटर प्रोवाइड होगा, तो उसी के बेस पे क्या होगा, हमारे सक्सेस है फेलियर ऑफ लर्नर, इसी के ऊपर डिपेंड करता है हमारा पूरी तरह से। तो जिस Training Experience के थ्रू जो हमारा लर्नर है, ठीक है, अगर वो सक्सेस हुआ है तो उसको चूज करेगा और अगर फेलियर हुआ है तो उसको चूज नहीं करेगा। तो हम यहाँ पर तीन एट्रीब्यूट के उसमें बात करते हैं in order to choose the right training experience from algorithm, ठीक है। तो यहाँ पर तीन एट्रीब्यूट के ऊपर हम फोकस करके चलते हैं। तो पहला हमारा एट्रीब्यूट आता है types of feedback, मतलब किस टाइप का उसको हमें feedback प्रोवाइड कराना है। तो हमारी इसमें जो तीन एट्रीब्यूट हैं, इसमें हम तीनों एट्रीब्यूट को हम वन बाई वन देखेंगे। तो हमारे इसमें हो सकता है जो हमारा चेकर्स गेम के लिए, ठीक है, जैसे हमने देखा कि चेकर्स गेम हमारे Training Experience प्रोवाइड करा रहे हैं, तो जो हमारे चेकर्स गेम का example देखा है हमने एट बाई एट का इस टाइप से बॉक्सेस हमारे, ठीक है, उसमें हमारा हो सकता है कि क्या क्या कंडीशन होंगी चेकर्स गेम्स के लिए, ठीक है, हो सकता है कौन कौन सी लीगल मूव हो उसके लिए, और लीगल मूव, उन लीगल मूव के ऊपर फोकस करना है जो उसको क्या है सक्सेस प्रोवाइड करा सकें, ठीक है। तो हमें इस टाइप की ट्रेनिंग प्रोवाइड करानी है ताकि जो हमारा चेकर्स गेम है, ठीक है, वो हर कंडीशन में क्या होगा, उसके पास अवेलेबल ऑफ लीगल मूव के अकॉर्डिंग वो क्या होगा, उसकी परफॉर्मेंस बेटर रहेगी या वो गेम को जीत जाएगा। तो हमें गेम जीतने के लिए, ठीक है, हमने यहाँ पर गेम का example दिया है, तो हमें गेम जीतने के लिए ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो वो ट्रेनिंग इस टाइप से हो ताकि वो हमें गेम को जिता सके, ठीक। तो हमारे तीन एट्रीब्यूट में फोकस करते हैं। पहला हमारा आता है types of feedback.
तो यहाँ पर हमें जो Training Experience प्रोवाइड हो रहा है, training experience, training experience provide feedback regarding the choice made by performance system. तो परफॉर्मेंस सिस्टम में जिन चॉइस को भी लिया है, जिन चॉइस पे भी वर्क किया है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे क्या हमारा Training Experience रहेगा। तो हमारा दो टाइप का हमारा Training Experience रहता है यहाँ पे, या तो डायरेक्ट feedback रहेगा या इनडायरेक्ट feedback. मतलब या तो डायरेक्ट टाइप का Training Experience रहेगा या इनडायरेक्ट टाइप का Training Experience रहेगा। तो डायरेक्ट वाले में हमारा क्या होता है, इस केस में हमारा कोई भी हम इंडिविजुअल बोर्ड स्टेट देखते हैं, ठीक है। इंडिविजुअल बोर्ड स्टेट मान लिया कि हमारा चेकर्स गेम है, तो हमारी जो है प्लेयर की, जो हम जिस प्लेयर की हम बात कर रहे हैं उसकी स्टेट ये है, ठीक। तो इस स्टेट के बाद में जो उसकी नेक्स्ट स्टेट होगी, जो उसका मूव रहेगा, नेक्स्ट मूव रहेगा, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, हर बोर्ड स्टेट पर उसको क्या है, पॉइंट गिवन होंगे, ठीक है। मतलब वो हर बोर्ड स्टेट पे जो भी उसका बेस्ट मूव रहेगा उसके अकॉर्डिंग हम पर फोकस करेंगे at each level and each move. हर स्टेप पे उस feedback को हम हर, हर स्टेप पे उसको क्या है, एज ए ट्रेनिंग लेके चल रहे हैं हम इस चीज़ को, या एज ए feedback हम उसका मेजर कर रहे हैं हर स्टेप पे। लेकिन इनडायरेक्ट feedback में हमारा होता है कि हमने गेम स्टार्ट किया और गेम हमारा एंड हो गया, ठीक है। अब गेम स्टार्टिंग से एंड के बीच में जो भी हमारा रिजल्ट रहा, या तो सक्सेस रहा या हमारा फेलियर रहा, या तो हमारा सक्सेस रहा या हमारा फेलियर रहा, दोनों कंडीशन हमारी हो सकती है, सक्सेस और फेलियर। तो सक्सेस के टाइम पे जो उसने feedback इससे गेन किया है या फेलियर के टाइम पे जो उसने feedback हमारा गेन किया है, तो पूरे एंटायर गेम के बाद में बात करते हैं तो हमारा इनडायरेक्ट feedback है। और हर स्टेप पे मतलब हर मूव के ऊपर जो हम उसे ट्रेनिंग प्रोवाइड हो रही है, that is called direct feedback. मतलब इसको ऐसे समझ सकते हैं डायरेक्ट feedback को इनडायरेक्ट feedback को, जैसे एक कार की example ले लिया मैंने कि कार को हम ड्राइव कर रहे हैं तो हर स्टेप पे हमने कार को कहीं टर्न किया, ब्रेक लिया, तो हर स्टेप पे हमें उसका आउटपुट मिल रहा है, मतलब हमें बताया जा रहा है कि आपका ये feedback सही रहा है या गलत रहा है। लेकिन जब हमने कार की ड्राइविंग स्टार्ट की और खत्म कर दी पूरी, उसके टाइम में जो फाइनल रिजल्ट हुआ तो वो उसको हम देख रहे हैं एज ए इनडायरेक्ट feedback. लेकिन स्टेप टू स्टेप मतलब हर मूव पे जो भी बेस्ट मूव रहेगी उसको परफॉर्म करते टाइम जो भी हमारा feedback होगा that is called indirect feedback. उससे हम जो भी सीख रहे हैं that is called indirect feedback. जैसे हमने क्या टर्न लिया, टर्न लिया सही लिया या गलत लिया, क्या हमारे लिए सही था, उसकी परफॉर्मेंस मेजर होगी, वो सही था या गलत था, दैट इज डायरेक्ट feedback हमारा ये होगा। सेकंड एट्रीब्यूट हमारा आता है degree, मतलब degree जिसमें क्या होगा, हमारा जो लर्नर है वो कंट्रोल करेगा सीक्वेंस ऑफ ट्रेनिंग example. मतलब लर्नर जो ट्रेनिंग example हमें प्रोवाइड किए गए हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड की, उसके जो सीक्वेंस है किस टाइप से क्या-क्या करना है उसको, उस चीज़ को कंट्रोल करता है। तो ये हमारी जो है तीन टाइप की होती है, ठीक है। जिसको Training Experience प्रोवाइड किया जा रहा है तो हर चीज़ पर देखा जाएगा वो लेवल Training Experience है। मतलब इसमें हम तीन टाइप से लेके चलते हैं, पहले ये सुपरवाइज, अगली सेमी सुपरवाइज और अनसुपरवाइज। ठीक है। सेमी सुपरवाइज में हम बोल सकते हैं कि हमारे जो, जैसे कार का example लिया, ठीक है, या फिर मैंने इसी का प्ले चेकर्स गेम का example ले लिया। चेकर्स गेम के example पे मैंने देखा कि हर स्टेप पे मुझे क्या है, एक सुपरवाइज, ठीक है, degree प्रोवाइड हो रही है। मतलब सुपरवाइज तरीके से मुझे समझाया जा रहा है, इस चीज़ को बताया जा रहा है कि हर स्टेप पे मैंने जो जो मिस्टेक की हैं, ठीक है, मतलब हर स्टेप का जो हमारा ओवरव्यू है वो हमें दिया जा रहा है। तो ट्रेनर या सुपरवाइजर की प्रेजेंस में, ठीक है, जो भी हमें ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है, हर बेस्ट मूव के लिए बताया जा रहा है कि ये जो बेस्ट मूव है ये सही है या गलत है। तो करेक्ट मूव जो होगा उसको हम ऑलरेडी पता है हमें कि जो हमने स्टेप लिया है ये करेक्ट मूव है या नहीं है, ठीक है। मैं इसमें example ले ले रहा हूँ, ठीक है। मैंने ले लिया कि यहाँ से मेरा example था एक, एक जन इसने मूव किया, मतलब इसने कोई भी हमारा प्लेयर चेकर्स गेम्स हमारा था, ठीक है, उसके अंदर कोई भी मूव हमारा, ठीक है, मूव हमने इस साइड लिया, इस साइड लिया, तो हर मूव पे हमें पता चल रहा है कि हमारा बेस्ट मूव था या नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक ट्रेनिंग ट्रेनर या सुपरवाइजर जो प्रोवाइड हो रहा है that is called supervise method, supervise degree. अगली हमारी आती है सेमी सुपरवाइज। सेमी सुपरवाइज के अंदर हमारा क्या हो रहा है, हमारा कंप्लीटली हमें <laughs> कंप्लीटली हमें वो चीज़ प्रोवाइड नहीं हो रही है। मतलब गेम का स्टेट क्या होगा, ठीक है, या जो भी हमारा बोर्ड स्टेट होगा वो हम विदाउट ट्रेनर, ठीक है, विदाउट ट्रेनर कर तो नहीं है लेकिन थोड़ी थोड़ी हेल्प लेके चल रहे हैं, ठीक है। मतलब कि करेक्ट मूव फाइंड करने में अगर हमें कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है, जैसे कार का example ले लिया, कार का example लिया तो हमें चलाने में जैसे कोई दिक्कत हो रही है, जैसे हम अपने अकॉर्डिंग चला रहे हैं, ठीक है, सब कुछ अपने अकॉर्डिंग चल के लेके चल रहे हैं, ठीक है। जैसे सुपरवाइज में हमने देखा था, सुपरवाइज को हम बोल सकते हैं स्पून फीडिंग। तो जो यहाँ पर ट्रेनर बता रहा है, ठीक है, ट्रेनर ने इनपुट भी प्रोवाइड कर दिया और आउटपुट भी प्रोवाइड कर दिया। इनपुट ये होगा और उसका आउटपुट ये आएगा। लेकिन सेमी सुपरवाइज के अंदर ट्रेनर क्या कर रहा है, ट्रेनर इनपुट तो प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, लेकिन आउटपुट प्रोवाइड नहीं कर रहा। लेकिन आउटपुट, क्या आपका आउटपुट सही है गलत है, उसका एक आइडिया आपको प्रोवाइड कर रहा है। That is called semi supervise. और अगला हमारा अगला हमारा ट्रेनिंग आती है अनसुपरवाइज। तो अनसुपरवाइज ट्रेनिंग Experience के अंदर यहाँ पर हमारा ट्रेनर, ठीक है, सिर्फ हमें इनपुट प्रोवाइड कर रहा है कि हमें ये करना है, दैट इज आवर टास्क, ठीक है। अब जो उस इनपुट के बेस पे हमें क्या करना है, आउटपुट प्रिडिक्ट करना है। हमें उस ट्रेनिंग के बेस पे क्या होगा, जो हमें इनपुट प्रोवाइड हुआ है उसके बेस पे हमें आउटपुट प्रिडिक्ट करना है विदाउट हेल्प ऑफ ट्रेनर और सुपरवाइजर। तो ये हमारा आता है अनसुपरवाइज के अंदर, ठीक है। तो इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, जो degree determine the degree to which each move in sequence deserve credit और ब्लेम फॉर फाइनल आउटकम, ठीक है। इस पर हमने degree फाइंड कर ली तो हर मूव के लिए, ठीक है, हर मूव हमारा क्या होगा, वो बेस्ट मूव होगा या नहीं होगा, उसकी हेल्प से क्या होगा, हम फाइनल आउटकम तक पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे, वो हमारे यहाँ पर डिसाइड होता है, ठीक है। नेक्स्ट एट्रीब्यूट आता है हमारा distribution of example, मतलब अलग अलग टाइप के उसको example प्रोवाइड किया है, कराए गए, ठीक है। अलग टाइप के example का मतलब कि how well it represent the distribution of example.
ठीक है, over which the final system performance must be measure. तो जो हमें फाइनल टास्क प्रोवाइड करना है उससे पहले हमने उसको ट्रेन कराया अलग-अलग जगह, मतलब एक कार को मान ले रहे हैं, ठीक है, एक ड्राइविंग के टाइम पे हमने कार को क्या किया, एक सिंगल रोड पे, एक वन वे रोड पे, हाईवे पे, ठीक है, ग्राउंड में, माउंटेन एरिया में, हर जगह उसको मतलब जितनी जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती थी, जो जो पॉसिबल सिचुएशन हो सकती हैं, उन हर कंडीशन में हमने उसको क्या किया, ट्रेन किया, ठीक है। अब उस ट्रेन करने के बाद में हम उसको देखेंगे क्या वो फाइनल जो हमारा सिस्टम परफॉर्मेंस मेजर होगा उस पर वो खरा उतरता है या नहीं उतरता है। तो क्या है हमारा learning is most reliable when the training example follow a distribution similar to that of the future test example. हमें पता है किस टाइप से हमारे फ्यूचर टेस्ट होना है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमारी अलग-अलग कंडीशन, अलग-अलग सिचुएशन में हमने क्या किया, उसको सिस्टम को लर्न कराया जो भी हमारी पॉसिबिलिटी हो सकती थी। जैसे ड्राइविंग के केस में हमने देखा, हमने अलग-अलग लोकेशन पर ड्राइव करके देखा, कार को चला के देखा, ताकि हम हर जगह कार चला सकें। तो हर सिचुएशन में example के थ्रू हमें लर्न करना सिखाया गया यहाँ पर, ठीक है, हमें वो ट्रेनिंग Experience यहाँ पे प्रोवाइड किया गया, ठीक है, with help of distribution of example, अलग-अलग example के थ्रू, जो हमारे हर सिचुएशन के अकॉर्डिंग थे कि <laughs> जो सभी पॉसिबल जो सिचुएशन होंगी उन पर हमारा फोकस रह सके, ठीक है, उनमें हम क्या करें, उन पर हमारी जो परफॉर्मेंस है वो बेटर बन सके उस पर्पस के लिए। तो ये था हमारा ChoosingtheTrainingExperience for design the learning system. तो जो हमारा learning system है उसको Design करने के लिए जो हमारा पहला स्टेप था that is ChoosingtheTrainingExperience. तो हमने Training Experience को चूज किया based on the three attribute. Feedback किस टाइप का है उसका, ठीक है, degree and distribution of example.